Hello friend, education job update YouTube channel को hello friend, education job update YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। जैसे कि मैं आप लोगों के लिए आज एक फिर से न्यू वीडियो लेके आ रहा हूं, जिस वीडियो का नाम है बिहार जीविका रिजल्ट को लेकर। अगर आप जानते हैं कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग का अगर रिजल्ट जारी हो सकता है, बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना इसका रिजल्ट जारी हो सकता है ज्वाइनिंग का, तो जीविका का क्यों नहीं? जीविका के लिए क्या इलेक्शन है और बाकी ये वैकेंसियां और ये पोस्ट के लिए क्या सरकार के पास टाइम नहीं है? और क्या इस रिजल्ट को जारी करने के लिए इसके लिए कोई इलेक्शन नहीं मायने रखता है? अगर जीविका में इलेक्शन बाधा है तो क्या ये दोनों पोस्टों के लिए इलेक्शन बाधा नहीं है? ये गौर करने वाली बात है सभी साथियों, आप जान ले। अगर इस पूरा डिटेल इसका जानना है तो ज़रूर education job update YouTube channel को आप लोग सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आप लोग इस वीडियो की पूरी जानकारी को देख सके। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं ये दोनों का रिजल्ट आ सकता है तो जीविका क्या क्यों नहीं, यह काम आपको करना होगा, अवश्य करना होगा, इस चीज़ को देखना होगा और आपको समझना होगा। तो मैं ले चलता हूं सीधे आप लोगों को इसके कर्मचारी आयोग पटना और इसकी बिहार तकनीकी सेवा आयोग दोनों रिजल्ट को दिखाता हूं। मैं आप लोगों को ले चलता हूं इसके दोनों पीडीएफ की ओर, बिहार तकनीकी सेवा आयोग और बिहार कर्मचारी आयोग में यहाँ के दोनों रिजल्ट जारी किया गया है और जीविका में बाधा क्यों आ रहा है इस चीज़ को देखें आप लोग। जैसे कि आप फाइनली देख रहे हैं बिहार कर्मचारी आयोग पटना प्रथम स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2010 में जो संबंधित हुआ था, 9/10/2020 का रिजल्ट, इसका रिजल्ट जारी किया गया है। जब इसका रिजल्ट जारी हो सकता है तो जीविका का क्यों नहीं? इसमें आप देखें यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है। कोरोना संक्रमण को ध्यान रखते हुए अभ्यर्थियों हमेशा मास्क पहने। यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज सारा रिजल्ट को जारी कर दिया गया है। इसमें आप देखेंगे, फिर देख रहे हैं पूर्ण रूप से इसका काउंसलिंग आवेदन का सार, उम्मीदवार नीला बुला पेन से भरे इसको, और उसका डेट भी दे दिया गया है, सारा प्रक्रिया भी यहाँ पे दे दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, इस चीज़ को देख रहे हैं। तो अब मैं आप लोग को ले चलता हूँ तकनीकी सेवा आयोग का जो रिजल्ट जारी किया गया है उसका ज्वाइनिंग को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट है, उसको आप लोग देखिए। क्या उसमें यहाँ पे करा आयोग प्रतिनिधि का। फाइनली आप देख रहे हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग, हार्डिंग रोड पटना।
यह आप लोग को रिजल्ट दिया गया है 19/10/2020 को दो पालियों में। इसका काउंसलिंग है भाई, वहाँ पे आप जानते हैं जब इसका काउंसलिंग हो सकता था जी, जीविका का रिजल्ट जारी करने में उसका काउंसलिंग करवाने में उसको क्या दिक्कत है। यहाँ पे सारा प्रक्रिया को आप देख रहे हैं। इसके लिए आप लोगों को एक काम जरूर करना पड़ेगा। अगर आप जानते हैं उसको इतना बजे से इतना बजे तक समय में काउंसलिंग के एसएमएस जाएगा उसके अभ्यर्थियों के मोबाइल पे, आपको अगर देता तो यही काम आपको भी होता, लेकिन सारा प्रक्रिया आ रहा है उसका, इस चीज़ को ज्वाइनिंग भी हो जाने वाला है। जीविका का अभी तक रिजल्ट को क्यों रोक के रखा गया है? ज्यों कि जानते हैं आप लोग, जीविका कोई सरकारी विभाग रिजल्ट नहीं है, तीन साल लगा देगा आपको इस रिजल्ट जारी करने में। और बिहार सरकार का कर्मचारी आयोग, तकनीकी सेवा आयोग का रिजल्ट जारी हो गया, क्यों? इसके लिए कोई इलेक्शन बाध्य नहीं था, इसके लिए इलेक्शन कोई मायने नहीं था, मैंने था मेरे दोस्तों। तो आप डाटा एंट्री ऑपरेटर, सहायक, शाखा पदाधिकारी, प्रभारी पदाधिकारी सभी के द्वारा इस चीज़ को जारी किया गया है। तो आप लोग मेरे चैनल को देखिए और यह एक काम जरूर कीजिए। मैं आप लोग को ले चलता हूं उसके ओर, और काउंसलिंग हेतु सारा अभ्यर्थी को यहाँ पे कटअप वाइज बुलाया गया है। ये कटअप तो जीविका में जारी होना चाहिए ताकि विद्यार्थियों को संतुष्टि मिले, लेकिन बिहार सरकार सो गया है, इसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। मैं अब आप देखिए यहाँ पे रिजल्ट भी उसका पूरा प्रक्रिया खुल गया है। अब मैं आप लोग को ले चलता हूँ जीविका के ऑफिशियल वेबसाइट के अंतर्गत, वहाँ पे पदाधिकारियों का नंबर दिया जाएगा और मेल दिया जाएगा, उस पर आप लोग जरूर मेल और यह काम जरूर करें। जो भी स्टेट प्रोजेक्ट मैनेजर यूनिट है एसपीएमयू का, सारा का यहाँ पे नाम और उसका बाद जो पद है, ईमेल आईडी है, कॉन्टैक्ट नंबर है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और इसको मेल कर सकते हैं। जीविका के रिजल्ट के लिए क्या इलेक्शन है, बाकी रिजल्टों के लिए कोई इलेक्शन नहीं है। तो इस पे आप सारा पूर्ण रूप से सारा प्रक्रिया को आप मेल करते रहिए। और देखें सत्रह गो स्टाफ है, सत्रह पे आप मैसेज कीजिए और जाके सत्रह पे आपको कॉल कीजिए और मेल कीजिए। जीविका को रिजल्ट कर लेकर काफ़ी समस्याएं, बाकी अठारह से फिर देखिए यहाँ पे कितना वहाँ पे प्रक्रिया स्टाफ, इतना स्टाफ होने के बावजूद भी देख रहे हैं जीविका का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। तो ज़रूर आप लोग इस चीज़ को देखें और वहाँ पे सारा प्रक्रिया को आप जानें और वहाँ पे इस प्रक्रिया को देखें और आप लोग इसका सहयोग दें, क्योंकि 107 स्टाफ इसके पीछे हैं डी डी टी पी ऑपरेटर। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, education job update YouTube channel को, और पल पल की नौकरी और पल पल की खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।